मॉर्निंग। पिछली क्लासों में कन्वेंशनल सस्पेंशन पर भी बात हो गई, ऑफलाइन एयर सस्पेंशन पर भी बात हो गई। आज हम क्लियर बात करते हैं एयर सस्पेंशन पर। इसके नाम में ही छुपा है एयर सस्पेंशन, मतलब compressed air is being used to suspend the road shocks. जो भी सस्पेंशन सिस्टम का मुख्य उद्देश्य क्या है, सड़कों के उभार या गड्ढा युक्त सड़कें, सड़कों की अनियमितताओं के कारण जो भी रिबाउंड फोर्स टायर के द्वारा वाहन के चैसी फ्रेम में, बॉडी में, ऑक्यूपेंट्स में, लगेज में, जो भी सामान उसके अंदर रखा हुआ गुड्स को जो ट्रांसफर हो रहा है, हो सकता है, उसको सस्पेंड करना, यानी सड़क के झटकों को वाहन के chassis, body, occupants, passengers and goods तक आने से रोकना। क्योंकि जो सड़क पर जब भी पहिया चल रहा है, रोलिंग टायर्स जब भी किसी उभार से टकराएगा तो उसके गति में जो परिवर्तन हो रहा है उसके कारण पहिया भी वाइब्रेट कर रहा है और वो वाइब्रेशंस पूरे वाहन के चैसी और बॉडी पे पड़ रही है और उसमें बैठे हुए यात्री उसको फील कर रहे हैं। ये वाइब्रेशंस के कारण जो नट बोल्ट्स फास्टनर्स के द्वारा बॉडी को टाइट किया गया है, फिटिंग की गई है, वो सारे फास्टनर्स लूज हो सकते हैं। जहां पर पतली चादरें हैं इस वाइब्रेशन के कारण और वो टाइट की हुई है एक निर्धारित टॉर्क पे, तो वाइब्रेशन के कारण वो स्टील बॉडी भी, वो चादरें भी क्रैक हो जाती हैं। तो इन चा-, इस तरह की किसी भी परिस्थिति से बचने के लिए वाहन में लगा रहता है सस्पेंशन सिस्टम। उस पर कन्वेंशनल पर भी बात हो गई, इंडिपेंडेंट सस्पेंशन पर भी बात हो गई। वहां पर तुमने देखा होगा कि लीफ स्प्रिंग्स में पतले पतले स्प्रिंग स्टील की पत्तियों को आपस में जोड़कर एक सेमी इलिप्टिकल रूप दिया जाता है, जो फ्रंट और रियर सस्पेंशन के लिए उसी को यूज करते हैं गुड्स कैरियर में। पर कारों में अलग किस्म का सस्पेंशन हो जाता है। उसमें एक पहिए में अगर कोई गड्ढे में भी गिर जाए या वो उभार पर भी चढ़ जाए तो गाड़ी एक लेवल पर रहती है, उसी पहिए पर जोर पड़ रहा है उसी एरिया में, और बाकी पहिए उससे आज़ाद रहते हैं, स्वतंत्र रहते हैं, उन पर कोई इफेक्ट उसका नहीं पड़ता। और उसके लिए क्या किया था, सेमी इलिप्टिकल लीफ की बजाय वहां पर कॉइल स्प्रिंग यूज होने लगी थी। कॉइल स्प्रिंग इस तरह की ये कॉइल स्प्रिंग सस्पेंशन सिस्टम में यूज हो रही थी इंडिपेंडेंट में, और इसी के बीच में या इसके साथ लगे हुए रियर सस्पेंशन जब दिखाया था तो मैंने पीछे से लगी हुए उसके साथ डैम्पर दिखाए थे। होता क्या है, ये इस, इस स्प्रिंग में क्या है, स्प्रिंग एक इलास्टिक मटेरियल है। जब इस पर दबाव पड़ेगा तो जो भी बल इस पर पड़ा वो बल इसके अंदर, वो एनर्जी इसके अंदर स्टोर हो गई, और जैसे ही बल हटेगा तो वो एनर्जी रिलीज होती है। रिलीज होते समय इलास्टिक मटेरियल में, इसको हम ग्राफ के माध्यम से समझते हैं, जो भी एनर्जी इसके अंदर स्टोर हुई है वह रिलीज होते समय इसी रास्ते का, इसी पाथ का, सेम पाथ को फॉलो करती है। जब इस पे लोडिंग हुई तो इसके अंदर जो एनर्जी स्टोर हुई वो अनलोडिंग के टाइम पर सेम पाथ से रिलीज होगी, यानी फ्रीक्वेंसी सेम होगी। और जब भी फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी तो ये वाइब्रेशन क्रिएट करती है। इस वाइब्रेशन को डैम्प करने के लिए ही इसके साथ डैम्पर्स या शॉक एब्जॉर्बर लगाए जाते हैं। पर जैसे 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 रिसर्च एंड डेवलपमेंट होती रही तो एक और मटेरियल का पता चला जिसे कहते हैं विस्को इलास्टिक मटेरियल। उसकी जो प्रॉपर्टी है वो visco elastic. Visco elastic, elastic को ऐसे डिनोट करते हैं, विस्को इलास्टिक को डैशबोर्ड लगा देते हैं। इसकी विशेषता क्या होती है कि इसमें जो भी एनर्जी स्टोर हुई थी विस्को इलास्टिक मटेरियल में जब भी लोडिंग होती है तो उसके अंदर भी एनर्जी स्टोर होती है। विस्को इलास्टिक मटेरियल है इलास्टोमर या रबर। ये रबर दो प्रकार की होती है, एक तो नेचुरल रबर और दूसरी होती है सिंथेटिक रबर। फिर उसको जैसा प्रयोग करना है उस हिसाब से उसको बना लिया जाता है। मैन्युफैक्चरिंग टेक्निक इतनी ज़्यादा डेवलप हो गई है कि अब हम जैसा हमें चाहिए हम वैसा मटेरियल तैयार कर सकते हैं। आगे बात समझ में? जब ऑटोमोबाइल का विकास हुआ था, जब उसका जन्म हुआ और फिर धीरे-धीरे वो आगे को बढ़ा, तो उस समय इतने संसाधन उपलब्ध नहीं थे, इतने टेक्निक्स नहीं थी और न ही इतने फास्ट कंप्यूटर्स। कंप्यूटर तो 1949 के बाद पैदा हुए।
यानी कंप्यूटर 1949 के बाद पैदा हुए। इसमें रबर के अंदर एक सबसे बड़ा गुण होता है कि जब हम इसे तानते हैं तो ये तन जाता है। बहुत बार मैं पूछूँगा, अभी क्वेश्चन करूँगा, सबसे ज्यादा इलास्टिक मटेरियल कौन है, तो तुम बोलोगे क्या है, रबर है, जबकि है क्या, स्टील। तो ये विस्कोइलास्टिक है। जब हम इसे तान रहे हैं, तान रहे हैं या दबा रहे हैं और इसकी फ्रिक्वेंसी को बढ़ा रहे हैं, तो एक स्थिति ऐसी आती है कि फिर ये तनना बंद हो जाती है। क्यों बंद हो जाती है? क्योंकि इसके अंदर जो एनर्जी स्टोर्ड है वो अभी पूरी तरह से रिलीज नहीं हुई है। यानी इसमें जो एनर्जी रबर में, इलास्टोमर में जो एनर्जी स्टोर होती है विस्कोइलास्टिक मटेरियल में, वह रिलीज होते समय इसी रास्ते का प्रयोग न करते हुए थोड़ा सा ऐसे थोड़ा सा समय लेती है। इसमें स्टोर हुई एनर्जी धीरे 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 रिलीज होती है। इसको कहते हैं हिस्टेरिसिस, हिस्टेरिसिस लॉस। ये और अच्छी तरह से इसको समझने के लिए जब टायर पढ़ाया जाएगा उस समय बताया जाएगा कि इसी कारण से, इलास्टोमर के इसी गुण के कारण जो टोटल फ्यूल कंज्यूम होता है उसका 30% फ्यूल टायर कंज्यूम करते हैं। पर विदाउट टायर ऑटोमोबाइल क्या है? ऑटोमोबाइल क्या है? ऑटोमोबाइल एक स्वयं की शक्ति से चलने वाला वाहन है और उसे चलाता कौन है? Tyre. So tyre is the most important part of an automobile. Tyres are, क्योंकि वो चार होते हैं या दो होते हैं, सिंगल टायर का ऑटोमोबाइल नहीं होता है, ठीक है। तो इसी गुण के कारण सस्पेंशन सिस्टम में रबर का उपयोग बढ़ता ही चला गया। अब जो यहाँ यूज हो रहा है एयर सस्पेंशन में, वो सबसे ज्यादा रबर पार्ट्स ही हैं। जो यूज होने वाली स्प्रिंग्स हैं, जिन्हें एयर स्प्रिंग बोला जाता है, एक्चुअली वह रबर की ही बेलोज होती हैं। अगर वो पिस्टन टाइप भी है तब भी हवा मेटल कंटेनर में है, पर जो डायफ्राम है वो रबर का ही है। समझ में आ रही बात?
अब हम आज देखते हैं एयर सस्पेंशन। Independent suspension system दिखाते समय भी मैंने तुम्हें ये विस्कोइलास्टिक मटेरियल की प्रॉपर्टीज बताने की कोशिश की थी। इसीलिए जहाँ पर भी बुशिंग है, जहाँ पर भी लोअर आर्म हिंज्ड हुई है बॉडी के साथ या फिर वो आगे स्टब एक्सल के साथ, उन उन जगहों पर रबर के बुशिंग्स हैं और वो मेटल रीइंफोर्स्ड हैं। उनके बाहर से मेटल का एक बुश के अंदर वो फिट किए हुए हैं। अंदर भी बुश है, मेटल का ही है, बाहर भी, और उनके बीच में रबर है, ताकि जो भी वाइब्रेशंस होंगी उन वाइब्रेशंस को ये रबर अपने आप में एब्जॉर्ब करेगी और धीरे-धीरे रिलीज करेगा। तो इसी प्रॉपर्टी को ध्यान में रखते हुए एयर सस्पेंशन सिस्टम में जो भी एयर स्प्रिंग से हैं ये रबर पार्ट्स की होती हैं, ये रबर की ही होती है। क्लियर हो गया इतनी बात? तो जैसा कि इसके नाम से पता चल रहा कि एयर सस्पेंशन सिस्टम, तो इसमें कंप्रेस्ड एयर को यूज किया जाता है। कंप्रेस्ड एयर ये व्हीकल लोड को सपोर्ट करती है। जिस तरह से कन्वेंशनल लीफ स्प्रिंग्स में या फिर कॉइल स्प्रिंग्स में प्रत्येक हर साइड में front left, front left, front right, rear left and rear right में चार कॉइल स्प्रिंग्स लगी थी, कहाँ लगी रहती है? चैसी फ्रेम और बॉडी के बीच में, एक्सल और चैसी फ्रेम के बीच में। मेन चीज क्या है? नीचे एक्सल है, लाइव एक्सल है या डेड एक्सल है, जो भी एक्सल है जिसके कोनों में टायर लगे हुए हैं, जो भी सड़क के बम्प्स हैं, चाहे पीछे और चाहे यो, बम्प के ऊपर चढ़ रहा है तो टायर ही चढ़ रहा है, और इस वजह से इसमें यहाँ से भी बल लग रहा है और वाहन का वेट नीचे की तरफ बल डाल रहा है। और इस बम्प पे चढ़ने से पहले ब्रेकिंग हो रही है, लोड ट्रांसफर हो रहा है, तो उस कारण से shear force, braking torque, acceleration का स्क्वाट, ब्रेक का डिप, ड्राइविंग थ्रस्ट, जब वाहन का पहिया खड़ा है, खड़े पहिए को जब चलाया जा रहा है और उस समय सबसे ज़्यादा टॉर्क इंजन दे रहा है, गियर बॉक्स के द्वारा मैक्सिमम टॉर्क ट्रांसमिट हो रहा है, तो उस टॉर्क रिएक्शन के कारण जो पहिया पूरा एक्सल घूमने की कोशिश कर रहा है उसके विपरीत दिशा में इनर्शिया के कारण, तो उस टॉर्क रिएक्शन वगैरह को रोकने के लिए फिर क्या है, torsion bars, link rods, stabiliser bars, वो भी सब इसमें होती हैं, प्रयोग करनी पड़ती हैं क्योंकि उनका काम अलग किस्म का है। लीफ स्प्रिंग्स में वो सारा काम कुछ साइकिल कर ले रही है, कुछ स्लिप जॉइंट कर ले रहा है, कहीं पर ही लीफ स्प्रिंग बैंड होकर पूरा कर रही है। पर यहाँ पर क्या है, एयर स्प्रिंग से हैं। अब ये कंप्रेस्ड एयर के लिए जरूरी है कि कुछ ऐसा व्यवस्था हो जो कि हवा को लगातार बनाते रहे। कंप्रेस्ड एयर की कोई कमी नहीं होनी चाहिए, उसका एक पूरा सिस्टम लेआउट, एक पूरा सिस्टम लेआउट है जो कि यहाँ पर बोर्ड पे अभी बना हुआ है। इसको गौर से देखेंगे, ये एयर फिल्टर, ये एयर कंप्रेसर, फिर एक्यूमुलेटर, रिलीफ वाल्व। ये जो ब्लैक लाइन जा रही है ये पाइप्स हैं, ये डिफरेंट साइज के पाइप्स होते हैं। यहाँ पर ये मोटा ही पाइप है, सिक्स एम एम का मोटा पाइप है। और लिफ्ट कंट्रोल वाल्व, लेवलिंग valve, rear lift लेवलिंग valves and rear air springs, ये फ्रंट एयर स्प्रिंग्स, ये लेवलिंग वाल्व आगे के लिए। जो मेन चीज है, ये सारा सिस्टम को गौर से देख लो। ये जो ब्लैक लाइन से दिखाई हुई हैं डार्क में, ये हैं सप्लाई लाइंस, और जो डॉटेड लाइंस दिखाई गई हैं वो हैं रिटर्न लाइंस। अब एयर कंप्रेसर जो बड़े ट्रक हैं, बसेज हैं, उनमें ऑलरेडी पावर ब्रेक्स हैं, वो एयर ब्रेक हैं।
और पावर क्लच भी हैं तो सपोर्टेड बाय न्यूमेटिक प्रेशर है, एयर प्रेशर से है। तो बसेज एंड ट्रक्स में ये सारे के सारे कंपोनेंट ऑलरेडी फिट हैं, सिवाय ये लेवलिंग वाल्व वगैरह के, जो कुछ पार्ट्स इसके जो हैं, इनके अलावा उसमें जो मुख्य चीज है air compressor, accumulator, relief valve और पाइपलाइनों का जाल पहले ये सारा सिस्टम कैसा है, लीक प्रूफ है, एकदम सील्ड है। हवा को रिलीफ, रिलीज करना है तो उसके लिए अलग पोर्ट है बना हुआ। इस पूरे सिस्टम को कंट्रोल करने के लिए एक निर्धारित प्रेशर चाहिए। एक तो है एयर कंप्रेसर का प्रेशर, एक क्या है एयर कंप्रेसर का प्रेशर, कि ये कितने प्रेशर से हवा को भेजेगा। दूसरा है टैंक का, टैंक या सिस्टम का। ये दो अलग-अलग प्रेशर हैं। एयर कंप्रेसर अलग प्रेशर के साथ हवा को कंप्रेस कर रहा है और वो सिस्टम में जाकर इस एयर टैंक में या एयर एक्यूमुलेटर का मतलब यह है कि जो एक निर्धारित प्रेशर को बनाए रखता है, मेंटेन करके रखता है। और मेंटेन करके रखता है मतलब कि उसके अंदर हवा भरी हुई रहती है। आ रही बात समझ में? तो जो सिस्टम प्रेशर है वो होता है 8 से 10 बार का, और जो एयर कंप्रेसर है वो लगभग 240 मेगापास्कल के दाब से इस हवा को कंप्रेस करता है। दोनों चीजें अलग-अलग हैं। इन बातों को अच्छी तरह से समझ लेना कि जब क्वेश्चन आएगा कि एयर सस्पेंशन सिस्टम का सिस्टम प्रेशर कितना होता है, उसमें 240 बार भी दे रखा है, 8 से 10 बार भी दे रखा है, या फिर 150 पीएसआई भी लिखा हुआ हो सकता है। 1 पीएसआई इज इक्वल टू कितना होता है? 6.89। गुड रामकृष्ण।
तो इस तरह से आप किलो पास्कल में इसको बदल सकते हो पीएसआई को, और किलो पास्कल को पीएसआई में बदल सकते हो, और एक बार बराबर 100 किलो पास्कल। तो इस तरह से आप कन्वर्जन कर सकते हो, ठीक है ना, गुड। तो इतना जब प्रेशर के साथ एयर कंप्रेसर कंप्रेस्ड कर रहा है, उस हवा को भेज रहा है ये इस एक्यूमुलेटर में, यानी एयर टैंक में। पर इस चित्र में एक चीज नहीं दिखाई गई है, वो है एयर ड्रायर। जो बड़े ट्रक और बसेज हैं उनमें ये एयर कंप्रेसर इंजन के साथ ही फिट रहता है और इंजन से ही ड्राइव लेता है। पर जो कारों में यह इलेक्ट्रिकली ड्रिवन होता है, ये एक इलेक्ट्रिकल कंप्रेसर होता है जो जब आवश्यकता होती है उसी समय चलता है, वो इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल्ड है, उस पर बात फिर बाद में करेंगे। अभी जो मैनुअली है बड़े ट्रकों का जो बस ट्रक्स एंड बसेस, ये बहुत ही ज़्यादा प्रोमिनेंट और बहुत ज़्यादा यूज जहां हो रहा है वो है ट्रक्स एंड बसेस। इसके द्वारा इसके बहुत सारे फायदे हैं। इसके द्वारा वाहन की ऊंचाई को कम ज़्यादा किया जा सकता है इजीली। इसीलिए महानगरों में बसों में ये ज़्यादा यूज हो रहा है ताकि पैसेंजर्स को उठा उतारते समय और चढ़ाते समय वाहन की बॉडी को नीचे किया जा सके, ग्राउंड क्लियरेंस कम किया जा सके, ताकि यात्रियों को चढ़ने में कोई परेशानी ना हो, खासकर बुजुर्ग, महिलाएं, बच्चे, गर्भवती महिलाएं या ऐसी महिलाएं जिनके गोद में बच्चे हैं और दिव्यांगजन, इन लोगों को चढ़ने और उतरने में आसानी होती है और यात्रा बहुत आरामदायक होती है। जो रोड सॉक्स हैं वो वाहन के चैसी, बॉडी और ऑक्यूपेंट तक नहीं पहुंच सकते due to these air springs जो इसमें मटेरियल यूज हुआ है। और इन जो एयर स्प्रिंग्स की जो लोड कैरिंग कैपेसिटी है और सस्पेंशन को सहन करने की क्षमता है वो कन्वेंशनल लीफ स्प्रिंग या कॉयल स्प्रिंग की अपेक्षा 3 से 4 गुनी ज़्यादा है। जो एनर्जी इसके अंदर स्टोर हो रही है वो धीरे-धीरे रिलीज होती है। तो इसमें भी वाइब्रेशन डैम्प करने के लिए शॉक एब्जॉर्बर्स या डैम्पर का प्रयोग किया जाता है, पर वह अपेक्षाकृत छोटे या थोड़ा लाइट ड्यूटी भी चलता है।
अब पहले इसमें देख लेते हैं, फिर इसकी वर्किंग बताते हैं। एयर आने से, क्योंकि वायुमंडल में बहुत ज़्यादा धूल और गंदगी और साथ ही पर्टिकुलेट मैटर्स हैं, उसके लिए ज़रूरी है कि जो भी हवा सिस्टम में जाए वो पूरी तरह से साफ हो, उसमें धूल आदि के कण ना हो। इसका काम, ये काम करता है एयर फिल्टर। फिर ये हवा जो सोखने का काम कर रहा है वो पिस्टन टाइप ही एयर कंप्रेसर होते हैं, जो सक्शन स्ट्रोक में हवा को अंदर लेते हैं, इनलेट वाल्व खुलता है और जब वो एग्जॉस्ट या आउटलेट एग्जॉस्ट स्ट्रोक में या कंप्रेशन स्ट्रोक में उस हवा को कंप्रेस करके एक आउटलेट वाल्व के रास्ते से बाहर यानी सिस्टम में भेज देते हैं। कहाँ? एयर ड्रायर में। एयर एक्यूमुलेटर से पहले एक और पार्ट होता है एयर ड्रायर, क्योंकि जो भी वायुमंडल से हवा खींची गई है उसके अंदर नमी है। दिख रहा है एयर ड्रायर? नहीं दिख रहा? बाद जो एक मेन पार्ट है वो है एयर ड्रायर। ड्रायर की आवश्यकता क्यों पड़ रही है? क्योंकि वायुमंडल में जो भी हवा है वो उसमें कुछ ना कुछ नमी है। और, और रामकृष्ण, सौरभ, और क्या, ये जो एयर कंप्रेसर है इसके पिस्टन और सिलेंडर लाइनर के बीच लुब्रिकेंट चलता है। लुब्रिकेशन सिस्टम उसका बराबर रहे, उसका, इसके भी पिस्टन में पिस्टन रिंग्स होते हैं, इसकी भी कनेक्टिंग रॉड केम शाफ्ट से ड्राइव ले सकती है, क्रैंक शाफ्ट से ड्राइव ले सकती है, किसी गियर के थ्रू ड्राइव ले सकती है। आजकल के वाहनों में ये केम शाफ्ट के साथ एक गियर है, उसी गियर से एयर कंप्रेसर ड्राइव ले रहा है। तो वो जब ड्राइव ले रहा है उसे, तो उस गियर के मध्य भी लुब्रिकेंट चाहिए ताकि फ्रिक्शन कम से कम हो और पार्ट्स लॉन्ग लाइफ हो, सिस्टम बीच रास्ते में खराब ना हो, टूट फूट ना हो। और जो पिस्टन उसके अंदर चल रहा सिलेंडर लाइनर के बीच में और उसके बीच में लुब्रिकेंट की एक पतली फिल्म हो। In due course of time कुछ वाहन के चल जाने के बाद समय पर उसकी सर्विसिंग नहीं करी, इंजन ऑयल चेंज नहीं किया, घिसावट एयर कंप्रेसर में भी घिसावट होती है, उसके पिस्टन रिंग्स भी घिसते हैं, तो उस रास्ते से लुब्रिकेंट भी इस सिस्टम में दाखिल हो सकता है, एंटर हो सकता है। ना सिर्फ नमी बल्कि लुब्रिकेंट जो कि एयर कंप्रेसर के थ्रू आ रहा है, खासकर उन एयर कंप्रेसरों में जो कंप्रेसर इंजन से ड्राइव ले रहे हैं।
उन एयर कंप्रेसर्स में लुब्रिकेंट भी जला हुआ यूज्ड या जो चल रहा है वो लुब्रिकेंट भी हवा के साथ मिक्सअप होके आ सकता है लाइन में। तो वो सबको ट्रैप करने का काम करता है एयर ड्रायर। ये इसमें नहीं दिखाया है, इसलिए मैंने इसको अलग से लिख दिया। हवा को साफ करने का काम फिल्टर का है, हवा को वायुमंडल से खींच के कंप्रेस करने का काम है एयर कंप्रेसर का। और जो भी हवा इसके अंदर आई, जितना उसका आयतन है, स्वेप्ट वॉल्यूम, उतनी हवा आएगी। उस हवा को इसने 240 मेगापास्कल से आगे भेजा एयर ड्रायर में। एयर ड्रायर में सारी नमी और सारी गंदगी ट्रैप हो गई और उसके बाद शुष्क हवा चली जाती है एयर प्रेशर, एयर टैंक में। एक्चुअली वो जाती है थ्रू एयर प्रेशर रेगुलेटर या सिस्टम प्रोटेक्शन वाल्व। ये जो प्रेशर है 8 से 10 बार का, ये प्रेशर रेगुलेट किया जाता है एक एयर प्रेशर रेगुलेटर द्वारा। इसी को कहते हैं सिस्टम प्रोटेक्शन वाल्व। मैनुअल में, पर जिसमें जो इलेक्ट्रॉनिकली ऑपरेटेड है वहाँ पर सोलोनाइड वाल्व्स का वाल्व ब्लॉक होता है। ठीक है, इस तरह से जो भी एयर कंप्रेसर ने हवा बनाई उसको 240 मेगापास्कल के प्रेशर के साथ एयर ड्रायर में भेजा। एयर ड्रायर से एयर ड्रायर ने उसकी नमी और लुब्रिकेंट जो भी केमिकल हैं उसको सोख लिया। उसके बाद वो हवा जाती है थ्रू सिस्टम प्रोटेक्शन वाल्व या रिलीफ वाल्व के द्वारा फिर से वो एयर कम जो टैंक है उसमें स्टोर हो जाती है। फिर जो आउटलेट पाइप्स होंगे जो सिस्टम को जाएँगे वो फिर से सिस्टम प्रोटेक्शन वाल्व से ही होकर जाएँगे। सिस्टम प्रोटेक्शन वाल्व में ये व्यवस्था होती है कि जैसे ही एयर टैंक का प्रेशर 10 बार का हो जाता है तो इसके अंदर जो manually operated valve, mechanical valve हैं प्योर, उनके अंदर एक स्प्रिंग है, नॉन रिटर्न वाल्व्स हैं, बहुत सारे नॉन रिटर्न वाल्व्स भी इसके अंदर होते हैं।
तो जब उसके अंदर 10 बार का प्रेशर बन जाता है तो वो एक स्प्रिंग दबती है और जो भी कंप्रेसर हवा बना रहा है वो उस रास्ते से वायुमंडल में छूट जाता है, विलीन हो जाता है, विक्षेपित हो जाता है। इस तरह से पूरे सिस्टम में एक निर्धारित प्रेशर बना रहता है। ये जो भी हवा एयर सस्पेंशन के लिए यूज हो रही है वो सब लिफ्ट कंट्रोल वाल्व के थ्रू जा रही है। लिफ्ट कंट्रोल वाल्व के साथ एक और लीवर लगा रहता है जो कि ड्राइवर जिसको ऑपरेट कर सकता है अपने कक्ष से, ड्राइवर केबिन से। और इस सिस्टम में 8 से 10 बार का प्रेशर हो गया है, इसके लिए इंस्ट्रूमेंट पैनल में दो गेज होते हैं, दो तीन चार गेज हो सकते हैं एयर टैंक के प्रेशर के लिए, क्योंकि एयर टैंक का एयर टैंक एक दो या तीन भी हो सकते हैं। तो उन टैंकों में बराबर प्रेशर है, इसको डैशबोर्ड पर उसकी मॉनिटरिंग होती है। और यदि प्रेशर डाउन होने लगता है, डाउन कई कारणों से हो सकता है, इन बेलोज के पंक्चर हो जाने के कारण हो सकता है, डायफ्राम के पंक्चर हो जाने के कारण हो सकता है, हो सकता है पाइप के लीक हो जाने के कारण हो सकता है, ओरिंग के कट जाने के कारण हो सकता है, और कई कारणों से एयर प्रेशर लीक हो सकता है। तो उसकी वार्निंग भी इंस्ट्रूमेंट पैनल पे पता चल जाती है, बीपिंग, बीप की आवाज आने शुरू हो जाती है। जो भी हवा इसमें है वो इस पाइप के रास्ते से लिफ्ट कंट्रोल वाल्व में आई और यहीं से फ्रंट लेवलिंग वाल्व और रियर लेवलिंग वाल्व को जाती है। इसके साथ हाइट सेंसर भी लगे रहते हैं। लेवलिंग वाल्वों का काम है कि वाहन के लेवल को हमेशा बनाए रखना। लेवलिंग वाल्व क्या करते हैं? वाहन के लेवल को हमेशा बनाए रखते हैं। यदि एक टायर कभी टर्निंग में टायर के ऊपर जोर आता है और दूसरा टायर उठने की प्रवृत्ति करता है, उसको क्या फेनोमिना को क्या बोलते हैं? जैकिंग। जबकि एक टायर उठने की कोशिश करता है और जब भी एक टायर गड्ढे में चला गया तो वाहन का आकार थोड़ा टेढ़ा हो गया। ऐसे में क्या करती है, एयर स्प्रिंग में और हवा भर जाती है और वो वाहन की बॉडी लेवल पे आ जाती है। इस वजह से जो रोल है उसको कंट्रोल किया जाता है। ड्राइवर जब भी चाहे इसकी ऊंचाई बढ़ाने के लिए यहाँ पर लीवर होता है, उस लीवर के द्वारा ड्राइवर गाड़ी की बॉडी को चैसी और एक्सल के बीच में से ऊपर भी उठा सकता है और बैठा भी सकता है। तुम लोगों ने देखे होंगे बहुत सारे ट्रक्स चलते हैं जिनमें कि लिफ्ट एक्सल्स होते हैं। वो कई बार कई में दो लिफ्ट एक्सल होते हैं, कईयों में एक लिफ्ट एक्सल होता है। उसमें भी एयर की बेलो लगी हुई रहती है। उस बेलो में जब हवा भरती है तो वो सॉलिड हो जाती है यानी उसका आकार बढ़ जाता है और जब हवा उसकी रिलीज कर दी जाती है तो वो सिकुड़ जाती है। इस तरह से वो एक्सल ऊपर हो जाता है और सड़क का कोई कांटेक्ट, फिर टायर का सड़क के साथ कोई कांटेक्ट नहीं रहता। तो इसके बहुत ज़्यादा एडवांटेजेस हैं। एक तो राइड एंड हैंडलिंग कंफर्टेबल हो जाती है, आरामदायक यात्रा हो जाती है। मेन क्या चीज़ है कि सड़क के साथ रोलिंग टायर का जो संपर्क है वो हमेशा बढ़िया बना हुआ रहना चाहिए। ये जो एडहेशन है between tyre and road surface, ये रहना चाहिए, तभी वाहन संतुलित तरीके से चलेगा, तभी directional stability and directional control प्राप्त होगा। तो राइड एंड हैंडलिंग कंफर्टेबल हो जाती है, साथ ही वाहन का एल्टीट्यूड एक समान रहता है। जब भी वाहन में खाली रहता है वाहन तो उस समय स्प्रिंग से उसको उठाए रखते हैं। उस समय हेडलाइट को ऑन करेंगे तो उसका लेवल कुछ और होगा, और जब सामान भर दिया जाएगा, पीछे ट्रकों में, बसों में पीछे ज़्यादा लोड है तो पीछे से बैठ के वो जो हेडलाइट है वो ऊपर चली जाती है। इस प्रवृत्ति को कम करने के लिए बी एस फोर के बाद फिर सेल्फ एडजस्टेबल हेडलैम्प्स आए, जो, जो कि ई सी यू उनके लेवल को लोड के अनुसार ही उस हेडलाइट की हाइट को एडजस्ट कर सकता था, या मैनुअली आपको बार-बार उसकी हेडलाइट को एडजस्ट करना पड़ता था। एयर सस्पेंशन में ये सुविधा होती है कि वाहन हमेशा एक लेवल पर रहता है और उसका एल्टीट्यूड समान रहता है, इस वजह से हेडलाइट में किसी भी तरह की वेरिएशन नहीं आती है। राइड एंड हैंडलिंग आसान हो जाती है, नॉइज नहीं आती सस्पेंशन के कारण, सस्पेंशन पार्ट्सों के घिस जाने के कारण और उनके बीच का लुब्रिकेंट खराब हो जाने के कारण बार-बार, क्योंकि वो पार्ट सड़क में कीचड़ है, गंदगी है, धूल है, वो जब अंडर बॉडी में चिपक जाती है, उस कारण से फिर सस्पेंशन के बुश वगैरह खराब होने लगते हैं, धूल वगैरह जमा हो जाती है, फिर उसमें चरमराहट की आवाज़ें आती हैं, चूं चूं की अलग आवाज़ आती है, खट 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 के अलग आवाज़ें आती हैं कन्वेंशनल सस्पेंशन सिस्टम में, वो सब इसमें दूर हो जाती हैं, किसी भी प्रकार की कोई आवाज़ नहीं होती। ठीक है, तो कल हम बात करेंगे electronically operated, electronically controlled air suspension की। It's enough for the day. Have a great day.